2004 लोकसभा चुनाव में बिहार में 22 सीटें अपने दम पर जीतने वाली आरजेडी लोकसभा चुनाव में फिर ऐसा प्रदर्शन नहीं दोहरा पाई। 2019 में तो उसका खाता भी नहीं खुल पाया और इस हार के बाद से Tejaswi yadav गायब हैं। बिहार की राजनीति में उनके गैर मौजूदगी को लेकर सवाल उठ रहे हैं, जिस पर आज सूबे की पूर्व मुख्यमंत्री rabri devi ने जवाब दिया। एक रिपोर्ट देखिए। बिहार में विपक्षी दल आरजेडी के प्रमुख लालू प्रसाद यादव के चारा घोटाला मामले में जेल जाने के बाद से ही पार्टी और परिवार बिखरा हुआ नजर आ रहा है। लालू के दोनों बेटों Tejaswi yadav और तेज प्रताप यादव के बीच तनातनी साफ दिख रही है। एक तरफ तेज प्रताप यादव पार्टी में अपनी अनदेखी से तेज सेना बनाने की ओर निकल पड़े हैं, तो दूसरी तरफ 23 मई यानी आम चुनाव के नतीजे आने के बाद से Tejaswi yadav किसी भी मंच या किसी कार्यक्रम में नजर नहीं आए हैं और न ही उनका कोई बयान सामने आया है, जिसके बाद से लगातार सवाल उठ रहे हैं कि आखिर Tejaswi yadav है कहाँ। राज्य में सत्ताधारी जेडीयू ने आरजेडी नेता पर जनता से जुड़े मुद्दों से दूरी बनाने का आरोप लगाया है कि वो सिर्फ अपने निजी और पारिवारिक मसलों को सुलझाने में लगे हैं, उन्हें लोगों से कोई लेना देना नहीं है। तेजस्वी शुक्रवार से शुरू हुए बिहार विधानसभा के मानसून सत्र में भी नहीं पहुंचे, जिसके बाद इन सवालों ने और जोर पकड़ लिया। पत्रकार ने जब यही सवाल उनकी मां और बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री rabri devi से किया तो वो भड़क गई। हालांकि बाद में उन्होंने साफ जवाब तो नहीं दिया, लेकिन ये जरूर कहा कि तेजस्वी जल्द सामने आएंगे, वो कुछ काम में व्यस्त हैं, सुस्त बैठे नहीं हैं। वहीं आरजेडी विधायक भाई वीरेंद्र ने कहा कि आरजेडी नेतृत्व विहीन नहीं है, तेजस्वी नहीं होंगे तो उनकी जगह कोई और संभालेगा। हालांकि उन्होंने ये भी कहा कि जल्द ही Tejaswi yadav आएंगे। यानी सवाल अभी भी जस का तस बना हुआ है कि Tejaswi yadav आखिर है कहाँ। खैर, तेजस्वी का अज्ञातवास कब तक खत्म होता है और वो कब वापस आकर इन सवालों का जवाब देते हैं, ये देखना दिलचस्प होगा। DBLIVE की रिपोर्ट।